जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लेकर आए हैं Class 10th mathematics prashnawali 2.2 का प्रश्न। आज हम लोग इसको बिल्कुल आसान भाषा में समझेंगे, बिल्कुल सिंपल भाषा में। तो चलिए अब देरी न करते हुए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एक लिखा है कि निम्नलिखित द्विघात बहुपदों के शून्यक ज्ञात कीजिए और शून्यकों के बीच संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। यानी कि शून्यक इसका ज्ञात करना है और संबंध की सत्यता की भी जांच करना है। प्रश्न नंबर एक लिखा है कि x square minus two x minus eight. तो सबसे पहले यहाँ पे शून्यक निकालना है तो लिख दिया जाएगा शून्यक, शून्यक हेतु। शून्यक हेतु का अर्थ होता है कि शून्यक के लिए, तो x square minus two x minus आठ बराबर जीरो कर दीजिएगा। जैसे ही लिखिएगा कि x square minus two x minus आठ बराबर जीरो, यानी कि शून्य किसका निकालना है, शून्य हेतु करके जीरो कर दीजिएगा। अब इस, इसको देखिए, इससे गुणा करते हैं इसमें, यानी एक्स स्क्वायर से माइनस आठ में गुणा करेंगे तो माइनस आठ एक्स स्क्वायर होगा। और इस बात को मन में रखा जाता है, इस बात को कहाँ रखेंगे, अपने मन में। अब आठ का ऐसा फैक्टर करना है कि गुणा करने पर माइनस आठ आए और जोड़ने या घटाने पर किसी एक स्थिति में माइनस दो आना चाहिए। तो आठ का क्या कर सकते हैं, चार दूना आठ होता है और चार में से दो घटाएंगे तो दो बच जाएगा, यानी कि इसका आठ का दो गो फैक्टर क्या होगा, प्लस में चार होगा और माइनस में दो होगा, तभी तो चार दूना आठ होगा। चार दूना आठ हो जाएगा, गुणा करने पर माइनस में आठ होगा और चार में से दो घटाएंगे माइनस में चार लेना पड़ेगा, प्लस में दो लेना पड़ेगा। ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा, क्योंकि लाना है हमें किस में, माइनस में लाना है, तो प्लस में दो और माइनस में चार, यानी माइनस वाला ज़्यादा होना चाहिए। तो इसको बनाने के लिए शुरू वाला वैसे ही लिखते हैं, शुरू वाला लास्ट वाला में कोई परिवर्तन नहीं किया जाता है। तो एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर लिखा जाएगा। अब माइनस टू के जगह पर केवल क्या लिखा जाएगा, माइनस में चार एक्स लिखा जाएगा और प्लस में टू एक्स लिखा जाएगा। फोर में से टू घटेगा तो टू बच जाएगा, माइनस में टू बचेगा। लास्ट वाला को वैसे ही लिखना है, माइनस आठ का आठ अब बराबर में जीरो का जीरो। इतना बात समझ में आया सभी को? यहाँ तक कोई डाउट? अगर डाउट होगा तो कमेंट करके आप लोग पूछ सकते हैं, कमेंट कीजिए, मैं बताने का प्रयास जरूर करूँगा। डाउट तो होना नहीं चाहिए। अब ये दो गो एक साथ और ये दो एक साथ करके कॉमन किया जाता है। कॉमन का मतलब होता है जो दोनों में शामिल हो उसको बाहर निकाल दिया जाएगा। तो इसमें एक्स स्क्वायर है पहला स्टेप में, दूसरा स्टेप में चार एक्स है, तो चार इसमें है लेकिन चार इसमें नहीं, एक्स दोनों में है तो एक्स को क्या करेंगे, कॉमन कर लेंगे। एक्स को कॉमन करेंगे तो एक्स के पावर दो है, मतलब एक एक्स बच जाएगा। यहाँ से एक्स निकल गया तो माइनस में चार बचेगा।
अब इस दो पार्ट में से एक को कॉमन करेंगे तो इसमें दो है और आठ है, तो आठ में भी दो आता है, यानी कि दो के पाड़ा में आठ आता है। एक्स है लेकिन इसमें एक्स नहीं है, तो केवल प्लस में दो कॉमन कर लेंगे। तो प्लस में दो कॉमन कीजिएगा तो यहाँ से तो दो निकल गया, बचा क्या, एक्स बचा। और यहाँ पे माइनस आठ में से दो कॉमन हुआ तो क्या बचेगा, माइनस में क्या बचेगा, छः बचेगा या चार बचेगा। तो माइनस में कितना, चार बचेगा, क्योंकि दो से आठ में भाग कर लेते हैं। बात समझ रहे हैं आप लोग, जो कॉमन करेंगे ना उससे इसमें भाग कर देंगे। तो दो से आठ में भाग कीजिएगा तो भागफल आएगा कितना, चार आएगा। तो चार लिखिएगा, बराबर में जीरो है तो जीरो रहेगा। अब ये दो पार्ट हो गया, एक पार्ट ये और एक पार्ट ये हुआ। तो एक्स माइनस चार, एक्स माइनस चार दोनों पार्ट में है, तो एक्स माइनस चार को कॉमन कर लेंगे। तो एक्स माइनस चार को कॉमन कीजिएगा तो यहाँ पे बच जाएगा एक्स, तो यहाँ एक्स लिखिएगा और यहाँ पे बच जाएगा प्लस में टू, तो प्लस टू लिख दीजिएगा, बराबर में जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पे हो क्या गया कि ये दोनों गुणा के रूप में हो गया। किस रूप में हुआ, गुणा के रूप में। तो जब गुणा के रूप में हो गया तो एक बार इसके बराबर जीरो, फिर एक बार इसके बराबर जीरो कर देंगे। यहाँ पे लिख दीजिएगा कि अब एक्स माइनस फोर बराबर जीरो तथा एक्स माइनस टू बराबर जीरो होगा। यहाँ से एक्स का मान निकालिएगा तो कितना निकलेगा, माइनस में इधर आएगा तो प्लस में होगा, तथा यहाँ से ये प्लस में टू है तो प्लस रहेगा। यहाँ से एक्स का मान निकालिएगा तो ये प्लस में इधर आके माइनस में हो जाएगा। अब कह रहा है क्वेश्चन में कि सत्यता की जांच भी करना है, तो जांच कर देते हैं। यहाँ पे देखिए जांच, जांच करने के लिए ये जो शून्यक निकला है ना एक्स का दो एक्स और माइनस टू निकला है, तो इसमें से क्या करेंगे, एक को एगो को मान लेंगे अल्फा और एगो को मान लेंगे बीटा। किसी को मान सकते हैं, जिसको मन करे उसको अल्फा बीटा मान सकते हैं। तो लिखिए कि माना कि अल्फा बराबर फर्स्ट वाला को मान लीजिए, तो पहले चार है तो चार को अल्फा मान लीजिए और बीटा बराबर मान लीजिए बाद वालों को यानी माइनस टू को। और जांच करने के लिए सूत्र होता है योगफल का, योगफल, योगफल का सूत्र का होता है अल्फा प्लस बीटा। तो अल्फा प्लस बीटा कीजिएगा तो अल्फा का मान चार और बीटा का मान माइनस दो है, प्लस माइनस मिलकर माइनस हो जाएगा, तो चार में से दो घटेगा तो बचेगा क्या, दो बचेगा, और नीचे एक लगा सकते हैं। और ये सूत्र होता क्या है, ये होता है कि माइनस एक्स का गुणांक, माइनस एक्स का गुणांक होता है। यहाँ नीचे लिख देते हैं, ठीक है। ये होता है माइनस एक्स का गुणांक, बट्टा बट्टा वाला जो होता है एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है, एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है। अब यहाँ पे इसकी तुलना किससे करेंगे, जो बनाए हैं सही है या गलत है, इसकी तुलना करने के लिए क्वेश्चन में चलेंगे। तो question x square minus two x minus चार दिया है, तो हम जानते हैं कि व्यापक रूप इसका क्या होता है, इसका व्यापक रूप होता है A x square plus B x और प्लस में होता है सी। तो ए बी सी कहने का मतलब क्या है कि जो एक्स का गुणांक होगा वो बी का मान होगा, एक्स स्क्वायर का गुणांक ए का मान होगा और सी जो होगा कांस्टेंट होगा, अचर पद होगा। तो यहाँ पे देखिए माइनस एक्स का गुणांक, यानी कि जब ये प्लस में रहेगा ना तो माइनस एक्स का गुणांक क्या होना चाहिए, माइनस में होना चाहिए। प्लस अगर यहाँ माइनस है, ये प्लस में आता है तो बिल्कुल सही है। एक्स स्क्वायर का गुणांक है कितना, कोई भी संख्या नहीं रहता है तो वन रहता है, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक वन है, यानी कि यहाँ तक तो सही है। आप गुणनफल पर भी जांच कर लेंगे सही है, है या गलत। तो गुणनफल भी निकाल लेते हैं। गुणनफल, गुणनफल को क्या लिखते हैं, अल्फा इंटू बीटा लिखा जाता है। तो अल्फा का मान कितना, चार, और बीटा का मान है माइनस टू, तो इसको गुणा कर लीजिएगा तो कितना हो जाएगा, चार दूना आठ, यानी कि माइनस में आठ हो गया। बट्टा में एक लगा सकते हैं, तो ये माइनस आठ और बट्टा में एक हो गया। इसका क्या होता है, अल्फा इंटू बीटा का होता है अचर पद, अचर पद बट्टा एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है, अचर पद बता बट्टा एक्स स्क्वायर का गुणांक। अब इसकी भी तुलना कर लेते हैं। अचर पद, अचर पद मतलब सी बोले, यानी कि जो केवल अंक रहेगा तो माइनस आठ है अचर पद, और यहाँ पे जांच कर रहे हैं तो माइनस आठ आ रहा है। एक्स स्क्वायर का गुणांक वन है तो एक्स स्क्वायर का गुणांक वन है, यानी कि हम जो बनाए हैं ये वाला बिल्कुल सत्य है, इसमें कोई डाउट नहीं है। अगला प्रश्न है four S square minus four S plus one, four S square minus four S plus one, इसको भी लिखिएगा शून्यक हेतु। शून्यक निकालना है तो शून्यक हेतु पहले लिख देंगे, शून्यक हेतु। तो four S square minus four S और प्लस में वन हो जाएगा, बराबर में क्या लिखिएगा, जीरो। इसमें भी शुरू वाला से लास्ट में गुणा करके मन में रख लेते हैं। तो फोर एस स्क्वायर से वन में कीजिएगा तो कितना, प्लस में फोर एस स्क्वायर होगा, प्लस में फोर एस स्क्वायर। ये चिन्ह को दर्शाना बिल्कुल जरूरी है, इसको मन में रखना है, प्लस में आ रहा है कि माइनस में आ रहा है। अब चार का ऐसे फैक्टर करना है कि जिसको गुणा करने पर कितना चार हो और जोड़ने या घटाने पर चार होना चाहिए। तो अगर इसको लिख दिया जाए माइनस टू फिर माइनस टू, तो जोड़ दीजिएगा तो कितना माइनस में चार होगा, गुणा कर दीजिएगा तो प्लस में चार होगा, यानी कि प्लस में हमें चाहिए तो प्लस में चार यहाँ पे आ ही जा रहा है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं कि फोर एस स्क्वायर, शुरू वाला में कोई परिवर्तन होगा ही नहीं और बीच वाला को ही तोड़ा जाता है, तो इसको दो भाग में लिखिएगा तो माइनस में टू एस कर दीजिएगा, फिर माइनस में टू एस कर दीजिएगा, और लास्ट वाला को भी वैसे ही लिखते हैं सेम टू सेम, और बराबर में जीरो है तो जीरो रहेगा। अब इस दो पार्ट में से ये दो पार्ट में से कॉमन करेंगे तो दोनों में क्या कॉमन है, टू एस कॉमन है, टू एस कॉमन है तो इस फोर में से टू कॉमन हो गया तो टू बचेगा, एक एस कॉमन हो गया तो एस बचेगा। इस यहाँ से टू एस कॉमन हो गया तो माइनस में वन बच जाएगा, और इसमें से केवल कुछ भी कॉमन नहीं है तो माइनस वन को कॉमन करेंगे तो यहाँ पे माइनस वन कॉमन हुआ तो माइनस में है तो प्लस में टू एस हो जाएगा, और ये प्लस में है तो माइनस में वन हो जाएगा। अब ये दोनों सेम है, इसका मतलब कि बिल्कुल हमारा क्वेश्चन सही बन रहा है। अब टू एस माइनस वन को कॉमन करेंगे तो बचेगा क्या, टू एस माइनस वन ही बचेगा, यहाँ बचा टू एस और यहाँ बचा माइनस वन, इसके बराबर में क्या लिखेगा, जीरो। अब टू एस माइनस वन बराबर कर दीजिएगा जीरो तथा टू एस माइनस वन बराबर जीरो, दोनों सेम है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे निकाल देते हैं आगे, ठीक है। तो टू एस बराबर माइनस में है, बराबर की इधर आएगा तो प्लस में वन होगा, इसलिए एस बराबर कितना होगा, वन बाई टू होगा। यहाँ पे भी निकालिएगा तो यहाँ पे भी एस बराबर क्या निकलेगा, वन बाई टू निकलेगा तथा एस बराबर वन बाई टू, यानी अल्फा और बीटा दोनों का मान क्या निकल रहा है, one by two, one by two निकल रहा है। तो जांच करने के लिए क्या है, मान लेंगे यहाँ पे जांच कर लेते हैं। जांच माना कि अल्फा बराबर वन बाई टू तथा बीटा बराबर भी वन बाई टू होगा, बीटा बराबर वन बाई टू। अब योगफल यानी कि alpha into alpha plus beta कीजिएगा तो अल्फा प्लस बीटा मतलब one by two plus one by two कीजिएगा, इसको जोड़ लीजिएगा तो एलसीएम टू होगा और ऊपर बराबर आता है तो ऊपर को जोड़ दिया जाता है, तो टू वन वन कितना हो जाएगा, वन प्लस वन कर दीजिएगा बराबर में two by two, two by two हुआ। अब अभी फिलहाल इसको ऐसे ही रहने दीजिए और अल्फा इंटू बीटा को भी निकाल लीजिए, अल्फा इंटू बीटा बराबर वन बाई टू होगा अल्फा का मान और वन बाई टू होगा बीटा का मान। इसको मल्टीपल कीजिएगा तो वन में वन से होगा वन और टू में टू से होगा तो फोर। अब यहाँ पे देखिए ये बट्टा में जो आता है ना दोनों में बराबर होना चाहिए, तो इसमें फोर है तो इसको भी फोर बना लेते हैं। फोर बनाने के लिए ऊपर भी टू से गुणा और नीचे भी टू से गुणा कर देंगे। इसमें बराबर हो जाएगा। तो टू में टू से कीजिएगा फोर हो जाएगा, फिर टू में टू से कीजिएगा फोर हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या हो गया, ये हो गया माइनस एक्स स्क्वायर का गुणांक, यानी कि यहाँ पे किसमें प्लस में आया है ना, प्लस में फोर है। अब क्वेश्चन में देखिए माइनस में फोर दिया है इसका गुणांक, तो बिल्कुल सही है। और बट्टा में होता है ए एस स्क्वायर का, यानी कि एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो इसमें एस है तो एस स्क्वायर का गुणांक चार होना चाहिए, तो एस स्क्वायर का गुणांक चार है, बिल्कुल सही है। अब इसमें अल्फा इंटू बीटा निकाले हैं तो अचर पद होता है ऊपर वाला, तो अचर पद वन है, तो यानी कि अचर पद इसमें क्या है, वन है। उसके बाद एस स्क्वायर का गुणांक चार होना चाहिए, तो एस स्क्वायर का गुणांक चार है, यानी कि बिल्कुल सही है। ठीक है, इस तरह से बना लीजिएगा। और इसको जो हम लिखे हैं ना, इसको आप लोग यहाँ पे लिख लीजिएगा, ठीक है, ताकि एक भी नंबर न कटे। अगला क्वेश्चन है तीन नंबर, एक का तीन नंबर प्रश्न लिखा है कि six x square minus three minus seven x, तो इसको सजा लेंगे, लिख देंगे कि शून्यक, शून्यक हेतु, शून्यक हेतु। अब इसको सजा करके यहाँ पे लिख दिया जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स को पहले और माइनस तीन को बाद में, बराबर में जीरो रहेगा। अब क्या करेंगे, इसका फैक्टर करेंगे। तो फैक्टर करने के लिए इससे इसमें गुणा करते हैं तो कितना हो जाएगा, छः तिया अठारह, यानी कि माइनस में अठारह आएगा, माइनस में अठारह एक्स स्क्वायर होगा। तो अब इस अठारह को ऐसे दो पार्ट में तोड़ तोड़ना है ना कि जिसको गुणा करने पर अठारह और घटाने पर कितना माइनस में सात आ जाए, तो नौ दूना अठारह होगा और नौ में से दो घटाइएगा सात होगा, तो आसानी से मिल जा रहा है। तो सिक्स एक्स स्क्वायर ये माइनस में है तो माइनस वाला को ज़्यादा लिखना पड़ेगा, नाइन एक्स और प्लस वाला को कम में लिखना पड़ेगा, तो प्लस में टू एक्स हो जाएगा, यानी नाइन में से टू को घटाइएगा, माइनस नाइन है प्लस टू है तो माइनस में सेवन हो जाएगा, लास्ट वाला को ऐसे ही लिख देते हैं माइनस तीन इक्वल टू जीरो। इसमें से क्या कॉमन होगा, छः तो कॉमन होगा नहीं, नहीं नौ कॉमन होगा, तो तीन दोनों के पाड़े में आता है तो तीन और एक्स दोनों में है तो एक्स कॉमन कर लेंगे, तीन एक्स कॉमन कर लेंगे तो तीन छः में से तीन कॉमन होगा तो दो बचेगा, दो तीन छः होता है, एगो एक्स कॉमन हो गया तो एगो एक्स बचा, नौ में से तीन कॉमन हो जाएगा तो तीन बचेगा, एक्स कॉमन हो गया। इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है तो प्लस वन को कॉमन कर लीजिए, तो ये टू एक्स माइनस थ्री हो गया और बराबर में जीरो हो गया। अब इसमें से कॉमन कर लीजिए कितना, टू एक्स माइनस थ्री को कॉमन कर लीजिए, तो यहाँ बचा थ्री एक्स, यहाँ पे बचा प्लस में वन बराबर में जीरो। अब टू एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो कर दीजिए तथा थ्री एक्स प्लस वन बराबर जीरो कर दीजिए। यहाँ से एक्स का मान निकाल लीजिएगा तो एक्स बराबर कितना, ये इधर आएगा तो प्लस में तीन होगा और टू आ जाएगा तो बट्टा में हो जाएगा, तथा यहाँ से एक्स बराबर प्लस में वन है तो माइनस में वन होगा और थ्री बर एक्स का मान निकालेंगे तो ये बट्टा में थ्री हो जाएगा। तो एगो एक्स का मान थ्री बाई टू हुआ और एगो एक्स का मान कितना हुआ, माइनस वन बाई थ्री हुआ। ये थ्री है, समझ में आ रहा है ना, थ्री है ये, थ्री बाई टू और माइनस वन बाई टू। जांच इसका भी करना है तो जांच कर देते हैं। जांच जांच करने के लिए क्या है, अल्फा बराबर मान लेते हैं कि माना कि माना कि अल्फा बराबर पहले को मान लीजिए अल्फा बराबर कितना थ्री बाई टू तथा बीटा बराबर माइनस वन बाई थ्री। सबसे पहले योगफल निकालते हैं, यानी अल्फा प्लस बीटा को निकालिएगा तो अल्फा का मान थ्री बाई टू और बीटा का मान प्लस माइनस मिलकर माइनस हो जाएगा वन बाई थ्री। तो इस तरह का जब भी रहे इनका गुणा करने पर एलसीएम निकलता है ना, तो इससे इसमें गुणा कीजिए, इससे इसमें गुणा कीजिए और एलसीएम कितना, दोनों को गुणा कर दीजिए, तीन दूना छः हो जाएगा, तीन में तीन से गुणा कीजिएगा नौ, दो में एक से गुणा कीजिएगा दो, तो नौ में से दो घटेगा तो सात बट्टा छः हो गया, सात बट्टा छः हुआ। अब यहाँ पे होता क्या है कि ये होता है माइनस एक्स का गुणांक, माइनस एक्स का गुणांक होता है। तो देखिए तो माइनस एक्स का गुणांक और बट्टा में क्या होता है, एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है, एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है। तो इसको क्या करेंगे, तुलना कर लेंगे। तो माइनस एक्स का गुणांक यानी कि यहाँ माइनस है तो ये प्लस में होना चाहिए, इसका मतलब कि जो क्वेश्चन में दिया है सात माइनस में होना चाहिए। तो देखिए सात माइनस में है, सात एक्स का गुणांक माइनस में है ना, यहाँ पे भी देख सकते हैं एक्स का गुणांक माइनस सात है। उसके बाद एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना, छः होना चाहिए, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक छः है, यानी कि यहाँ तक तो बिल्कुल सही है। और अल्फा इंटू बीटा भी निकाल लीजिए, three by two into minus one by three कर दीजिए। इसको मल्टीपल कीजिएगा तो माइनस में कितना, थ्री में वन से होगा तो थ्री और टू में थ्री से होगा तो टू थ्री जो सिक्स हो जाएगा। ये होता है अचर पद। क्या होता है ये, अचर पद बट्टा एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है, अचर पद बट्टा एक्स स्क्वायर का गुणांक।
तो अचर पद देखिए तो क्वेश्चन में कितना है, अचर पद है माइनस तीन, यानी कि अचर पद कितना माइनस तीन, और एक्स स्क्वायर का गुणांक छः है तो छः, यानी कि बिल्कुल सही है। अगला है चार नंबर क्वेश्चन। चार नंबर लिखा है कि four u square minus eight u, तो इसको भी लिखिएगा शून्यक हेतु, शून्यक हेतु। जब शून्यक हेतु लिखिएगा तो इसके बराबर जीरो कर दीजिएगा, यानी four u square plus eight u equal to zero. अब इसमें से क्या कॉमन है, ये दो पार्ट में है तो आसानी से कॉमन करना कर सकते हैं, और दोनों में कॉमन है ही तो कॉमन करके आसानी से इसको बना दीजिए, आसान करके। तो कॉमन कर लीजिए, क्या कॉमन होगा, ये दोनों में से फोर यू कॉमन हो जाएगा, फोर यू कॉमन हो जाएगा, तो यहाँ पे बचेगा यू और यहाँ पे बचेगा चार दूना आठ होता है तो दो बच जाएगा, यू तो कॉमन ही हो गया, बराबर में जीरो। अब फोर यू बराबर जीरो एक बार कर दीजिएगा तथा यू प्लस टू बराबर जीरो कर दीजिएगा। तो यहाँ पे यू का मान निकालिएगा तो यू बराबर क्या होगा, जीरो बाई फोर मतलब कि जीरो होगा, तथा यहाँ से यू का मान निकालिएगा तो प्लस में है, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, यानी यू का मान एक जीरो आ गया, यू का मान एक माइनस टू आ गया। अब जांच इसका भी करना है तो जांच कर ही देते हैं, इसका भी जांच देखिए जांच कर देते हैं। जांच में मान लेंगे कि माना कि माना कि अल्फा, पहले वाला को अल्फा मान लीजिए, अल्फा बराबर जीरो तथा बीटा, बीटा बराबर कितना, यू का मान निकला है दूसरा माइनस टू निकला है तो बीटा का मान माइनस टू हो जाएगा। अल्फा प्लस बीटा निकालिएगा योगफल का, तो अल्फा का मान जीरो और प्लस बीटा का मान है माइनस टू, तो यहाँ पे हो कितना जाएगा माइनस टू और नीचे वन लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखिए चार है तो इसको भी चार बनाने के लिए हम क्या करेंगे, ऊपर चार से गुणा कर दीजिए और नीचे भी चार से गुणा कीजिए, क्योंकि नीचे हमें चार बनाना है तो चार से गुणा कर दीजिएगा तो ये चार दूना आठ हो जाएगा, माइनस में चार एकम चार हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए ये माइनस आठ है, यानी कि माइनस एक्स का गुणांक होता है, माइनस एक्स का गुणांक, तो यू है तो यू का गुणांक लिखिएगा, अब बट्टा यू स्क्वायर का गुणांक। अब तुलना कर लीजिए, ये माइनस माइनस मिल के क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, नहीं प्लस में आठ होना चाहिए, तो देखिए तो प्लस में आठ है, और यू का गुणांक, यू स्क्वायर का गुणांक कितना, बट्टा में चार है, यानी कि चार होना चाहिए, तो यू स्क्वायर का गुणांक चार है, यहाँ तक तो बिल्कुल सही है। और अल्फा इंटू बीटा भी निकाल लेते हैं, अल्फा इंटू बीटा का मान भी निकाल लीजिए। तो अल्फा का मान जीरो और बीटा का मान है माइनस टू, तो जीरो और माइनस टू से गुणा कीजिएगा तो जीरो हो जाएगा, और जीरो के बाटा कुछ भी लिख सकते हैं, तो चार का काम है तो चार ही लिख दीजिए, जीरो का बट्टा कुछ भी लिखेगा तो जीरो ही होता है। तो अचर पद पहला होता है अचर पद, और नीचे वाला क्या होता है, यू स्क्वायर का गुणांक या एक्स स्क्वायर का गुणांक कोई भी कह सकते हैं। तो क्वेश्चन में यू है तो यू स्क्वायर का गुणांक लिखेंगे, इस बात को ध्यान रखना है। तो अब तुलना कर लीजिए, अचर पद जीरो यानी कि अचर पद इसमें है ही नहीं, इसका मतलब कि अचर पद जीरो होगा और यू स्क्वायर का गुणांक फोर है तो फोर होगा। अब अगला क्वेश्चन को देखते हैं। पाँच नंबर लिखा है कि टी स्क्वायर माइनस पंद्रह, इसको भी लिखिएगा शून्यक हेतु, शून्यक हेतु। इस तरह का क्वेश्चन Objective में भी पूछा जाता है, तो बिल्कुल ही आसान होता है। टी स्क्वायर माइनस पंद्रह बराबर जीरो कर दीजिए, पंद्रह को भेज दीजिए उधर, तो टी स्क्वायर बराबर कितना, पंद्रह होगा प्लस में, और स्क्वायर हटाइएगा तो रूट चढ़ जाएगा, यानी टी का मान कितना हो जाएगा, रूट को प्लस माइनस के साथ चढ़ाना याद रखिएगा, रूट प्लस माइनस पंद्रह होगा, यानी कि एगो टी का मान कितना हो जाएगा, टी का मान टी बराबर एगो रूट पंद्रह प्लस में और फिर टी बराबर रूट पंद्रह माइनस में होगा, ठीक है, माइनस रूट पंद्रह और प्लस में रूट पंद्रह, ये होगा टी का मान। इसका भी जांच कर लेते हैं सही है या गलत। तो जांच करने के लिए क्या करते हैं, मानते हैं अल्फा बराबर बीटा बराबर, तो जांच यहाँ कर देते हैं। जांच माना कि अल्फा बराबर किसी को मान सकते हैं, माइनस रूट पंद्रह को ही अल्फा बराबर मान लीजिए और बीटा बराबर रूट पंद्रह को मान लीजिए, ताकि बनाना बिल्कुल आसान हो जाए। तो अल्फा प्लस बीटा निकालिएगा, अल्फा प्लस बीटा निकालिएगा, तो अल्फा का मान कितना, माइनस में रूट पंद्रह और प्लस बीटा का मान प्लस में रूट पंद्रह, तो प्लस माइनस है तो ये क्या होगा, घट के जीरो हो जाएगा। और टी का गुणांक क्या है, एक है, टी स्क्वायर का गुणांक एक है तो नीचे एक लगाया जा सकता है, जीरो बाटा एक मतलब जीरो, तो यहाँ पे क्या होता है, माइनस एक्स का गुणांक होता है, माइनस एक्स का गुणांक, तो टी है तो माइनस टी का गुणांक लिखाएगा, और बट्टा में होता है टी स्क्वायर का गुणांक, टी स्क्वायर का गुणांक होता है।
अब तुलना कर लीजिए, माइनस टी का गुणांक यानी टी इसमें टी का गुणांक कहीं नहीं है, टी का गुणांक टी है ही नहीं है तो टी का गुणांक क्या माना जाएगा, जीरो होगा। और टी स्क्वायर का गुणांक वन यानी कि टी स्क्वायर का गुणांक वन है। अब अल्फा इंटू बीटा निकाल लीजिए, अल्फा इंटू बीटा, तो ये होता है अल्फा का मान माइनस में रूट पंद्रह और बीटा का मान प्लस में रूट पंद्रह, तो ये तो माइनस प्लस माइनस माइनस होगा, और रूट पंद्रह से रूट पंद्रह में कीजिएगा तो पंद्रह हो जाएगा, यानी कि रूट रूट पंद्रह हो जाएगा, रूट पंद्रह नहीं बल्कि पंद्रह। अब इसके नीचे क्या लगा सकते हैं, वन लगा सकते हैं। अब यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे होता क्या है कि अचर पद होता है, अचर पद, अचर पद, और बट्टा में होता है टी स्क्वायर का गुणांक, टी स्क्वायर का गुणांक होता है। तो टी अचर पद है कितना, माइनस पंद्रह, तो इसमें देख लीजिए अचर पद है माइनस पंद्रह और टी स्क्वायर का गुणांक वन है तो टी स्क्वायर का गुणांक वन, यानी कि बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छः, एक का छः नंबर लिखा है कि three x square minus x minus four, इसको भी लिखिएगा शून्यक हेतु, शून्यक हेतु यानी कि शून्यक के लिए, तो शून्यक हेतु मतलब three x square minus x minus four equal to zero हो जाएगा। अब इसको इसमें गुणा करते हैं, तो इसको इसमें गुणा करेंगे तो तीन चौका बारह यानी कि माइनस में बारह होगा, माइनस बारह एक्स स्क्वायर। अब इस बारह का ऐसा दो पार्ट बनाइए जिसको गुणा करने पर बारह हो जाए और घटाने पर माइनस में वन बच जाए। तो अगर चार में तीन से गुणा करेंगे तो चार तीन बारह हो जाएगा, और माइनस में चार प्लस में तीन लिख देंगे तो घटाएंगे तो वन भी आ जाएगा, यानी कि इससे इसका ऐसे इसका फैक्टर हो जाएगा। तो थ्री एक्स स्क्वायर माइनस में चार एक्स लिख दीजिए और प्लस में तीन एक्स लिख दीजिए, और लास्ट वाला को वैसे ही लिखते हैं, माइनस चार का चार बराबर में जीरो हो जाएगा। अब ये दो पार्ट, ये दो पार्ट एक एक साथ रख के इसमें से कॉमन कर लेंगे, तो तीन और चार कॉमन तो होगा नहीं, केवल एक्स कॉमन होगा, तो इसमें से कॉमन कर लेंगे एक्स, तो यहाँ पे बच जाएगा थ्री एक्स और यहाँ पे बच जाएगा माइनस में फोर। इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है तो वन को कॉमन करेंगे तो थ्री एक्स बच जाएगा और माइनस में फोर हो जाएगा, इक्वल टू जीरो हो जाएगा। अब करेंगे क्या कि अब पूरा में से कर लेंगे कॉमन किसको, थ्री एक्स माइनस फोर को कॉमन कर लेंगे, तो यहाँ पे बचेगा क्या, यहाँ बच गया एक्स और यहाँ पे बच गया प्लस में वन बराबर में जीरो। अब एक बार इसके बराबर जीरो लिखिएगा, थ्री एक्स माइनस फोर बराबर जीरो तथा एक्स प्लस वन बराबर जीरो कर दीजिएगा। यहाँ पे एक्स का मान निकालिएगा तो ये इधर आएगा तो प्लस में चार और ये आएगा तो बट्टा में तीन हो जाएगा, तथा यहाँ से एक्स का मान निकालिएगा तो माइनस में वन होगा। जांच कर देते हैं इसका भी यहाँ पे, तो जांच कैसे कीजिएगा, जांच के लिए अल्फा बराबर मान लीजिएगा, माना कि अल्फा बराबर तीन बट्टा चार को मान लीजिए, चाहे माइनस वन को ही मान लीजिए, माइनस वाला को अल्फा मान लीजिए, और बीटा बराबर प्लस वाला को मान लीजिए, चार बट्टा तीन मान लीजिए। तो सबसे पहले क्या निकालिएगा, अल्फा प्लस बीटा निकालिएगा, अल्फा प्लस बीटा, तो इसको जोड़िएगा यानी माइनस वन और प्लस जोड़िएगा चार बट्टा तीन। तो इसको जोड़ने के लिए क्या करते हैं, इसको इसमें गुणा करके इसको जोड़ देते हैं, तो तीन एकम तीन यानी माइनस तीन में प्लस चार जोड़िएगा तो माइनस में वन बचेगा, बट्टा में तीन बचेगा, माइनस में वन बट्टा में तीन बचेगा। इसको घटाइएगा तो, तो यहाँ पे होता क्या है, ये होता है माइनस एक्स का गुणांक होता है, माइनस एक्स का गुणांक होता है, और बट्टा नीचे वाला क्या होता है, एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है, एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो आप तुलना कर लीजिए क्वेश्चन में, माइनस से माइनस यानी कि प्लस में वन होना चाहिए इसमें, ठीक है। मिस्टेक यहाँ रहा है कि तीन एकम तीन प्लस में चार है, यानी कि यहाँ पे प्लस में वन आएगा और माइनस एक्स का गुणांक, तो यहाँ पे माइनस एक्स का गुणांक यानी कि प्लस में आ रहा है, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, माइनस में होना चाहिए, तो माइनस में एक्स है। यहाँ भी देख सकते हैं एक्स का गुणांक माइनस वन है और बट्टा में एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक है कितना, तीन है। अब क्या करेंगे, अब अल्फा इंटू बीटा का मान निकालेंगे, तो अल्फा इंटू बीटा निकालिएगा तो ये कितना हो जाएगा, अल्फा का मान है माइनस वन इंटू बीटा का मान है फोर बाई थ्री, तो माइनस वन से फोर में कीजिएगा तो माइनस फोर और बाई में थ्री हो जाएगा। तो इसको क्या बोलते हैं, अचर पद बोलते हैं, अचर पद। तो अचर पद और बट्टा वाला को बोलते हैं एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक बोलते हैं। तो अचर पद देख लीजिए, अचर पद के ही कितना माइनस चार, तो माइनस चार आया है और एक्स स्क्वायर का गुणांक तीन है, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक तीन है, यानी कि बिल्कुल सही बना है। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न संख्या दो। एक नंबर का टोटल क्वेश्चन बन गया, अब दो नंबर देखते हैं।
दो नंबर लिखा है कि एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यकों का योग तथा गुणनफल क्रमशः दी गई संख्या है, यानी कि योग पहला दिया है और दूसरा वाला गुणनफल दिया है। तो इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे, योग का मतलब अल्फा प्लस बीटा का मान दिया हुआ है, लिख दीजिएगा दिया है अल्फा प्लस बीटा बराबर वन बाई फोर, और अल्फा प्लस बीटा का सूत्र क्या बताया है, minus B by A, minus B by A होता है इसका सूत्र, तथा अल्फा इंटू बीटा का मान दिया हुआ है, अल्फा इंटू बीटा का मान दिया हुआ है माइनस वन, कितना दिया है माइनस वन, इसके नीचे वन लगा सकते हैं। अब एक बात ध्यान रखना है कि ए का मान चार है तो यहाँ भी ए का मान चार है, यानी बट्टा में चार है तो बट्टा में चार होना चाहिए, दोनों का बट्टा वाला जो है यानी कि हर जो है समान होना चाहिए। तो चार करने के लिए क्या करेंगे, ऊपर भी चार से गुणा करेंगे और नीचे भी चार से गुणा करेंगे। यही रूल होता है कि जब चार से नीचे गुणा करते हैं तो ऊपर भी करना पड़ेगा। तो चार से चार में गुणा कर दीजिएगा तो माइनस में चार और भी नीचे हो जाएगा चार। और अल्फा इंटू बीटा का सूत्र क्या होता है, सी बाई ए। अब तुलना कर लीजिए, तुलना करने पर, तुलना करने पर तो तुलना कीजिएगा तो क्या होगा, ए का मान चार, ए का मान चार मैच कर रहा है, तो चार हमने क्यों करवाया कि ए का मान बराबर होता है, बट्टा में ये होता है तो ए का मान बराबर होना चाहिए। तो ए का मान यहाँ पे कितना हो गया, चार हो गया, बी का मान कितना हो गया, माइनस बी बराबर वन है तो बी का मान निकालिएगा तो माइनस में वन आएगा, सी बराबर माइनस चार है तो सी का मान निकालिएगा तो कितना माइनस में चार होगा। ठीक है, इस तरह से ए बी सी हो गया। अब द्विघात बहुपद का सूत्र क्या होता है कि द्विघात बहुपद बहुपद बराबर A X square plus B X और प्लस में सी होता है, इतना होता है। तो ए का मान भर दीजिए, ए का मान कितना चार है, एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर, और बी का मान है कितना माइनस वन, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, वन से एक्स में गुणा कीजिएगा तो एक्स हो जाएगा। और फिर सी का मान है माइनस चार, तो प्लस और माइनस माइनस हो जाएगा और चार का चार हो जाएगा, इतना हो जाएगा आंसर। ठीक है, इस तरह से आप लोग सॉल्व कीजिएगा, पूरा फुल नंबर मिलेगा। अगला क्वेश्चन दो नंबर में देख लेते हैं। दो नंबर दिया है कि रूट टू और comma one by root three दिया है, तो कह रहा है कि योग मतलब पहले वाला योगफल और बाद वाला गुणनफल है। तो दिया है मैं क्या लिखिएगा, सॉल्व में दिया है लिख लीजिएगा, और अल्फा प्लस बीटा बराबर रूट दो लिखा है, और नीचे क्या कर सकते हैं, एक लगा सकते हैं। और अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या दिया है, अल्फा इंटू बीटा बराबर वन बाई थ्री दिया है। तो हमने बताया अभी कि नीचे वाला जो हर होगा वो समान होना चाहिए। तो समान करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे तीन है तो इसको भी तीन करेंगे, छोटा नहीं करेंगे, बड़ा रहेगा तो बड़ा वाला ही लाने का प्रयास करेंगे। तो थ्री करने के लिए क्या करना पड़ेगा, नीचे अगर तीन से गुणा करते हैं तो ऊपर भी क्या करना पड़ेगा, तीन से गुणा करना पड़ेगा, तभी तो होगा। तो इसको गुणा कर देते हैं तो कितना, तीन रूट दो हो जाएगा और बट्टा में तीन हो जाएगा। अब अल्फा प्लस बीटा का सूत्र क्या होता है, माइनस बी बाई ए, और अल्फा इंटू बीटा का क्या होता है, सी बाई ए होता है। यही सूत्र होता है। तो तुलना कीजिएगा, तुलना करने पर, तुलना करने पर तो तुलना कीजिएगा तब देखिए ए बराबर तीन, ए बराबर तीन आ रहा है ना, ए बराबर लिख दीजिएगा तीन, उसके बाद बी बराबर माइनस बी बराबर तीन रूट दो है, तो बी का मान निकालिएगा तो माइनस में तीन रूट दो हो जाएगा, और सी बराबर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, सी बराबर वन। इसलिए द्विघात बहुपद, द्विघात बहुपद बराबर, तो द्विघात बहुपद का व्यापक रूप यह होता है यानी ए एक्स स्क्वायर, तो ए का मान कितना है तीन, ए एक्स स्क्वायर होता है तो एक्स स्क्वायर, अब प्लस, तो प्लस और माइनस मिलकर क्या हो जाएगा, प्लस माइनस मिलकर माइनस हो जाएगा, थ्री रूट टू और एक्स है तो एक्स होगा, अब प्लस सी, प्लस में सी है तो सी का मान वन है तो वन हो जाएगा, इतना हो जाएगा इसका आंसर। इतना बात समझ में आया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दो का तीन नंबर, तीन नंबर लिखा है जीरो कमा पाँच, तो इसमें भी क्या है दिया है कि alpha plus beta, alpha plus beta बराबर जीरो, तो जीरो के नीचे एक लगा सकते हैं। तो अल्फा प्लस बीटा का सूत्र क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा का सूत्र होता है माइनस बी बाई ए होता है। और अल्फा इंटू बीटा का मान कितना दिया है, अल्फा इंटू बीटा का मान दिया है रूट में पाँच, तो रूट पाँच के नीचे भी एक लगा सकते हैं ना, तो ये हो जाएगा अल्फा इंटू बीटा का सी बाई ए होता है। तो तुलना कीजिएगा, तो तुलना करने पर, तुलना करने पर ए बराबर, ए बराबर कितना, दोनों में वन है तो वन, बी बराबर, बी बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो जीरो को हमेशा प्लस में लिखा जाता है, ध्यान में रखिएगा। और सी बराबर कितना हो जाएगा, सी बराबर हो जाएगा रूट में पाँच हो जाएगा, रूट पाँच। इसलिए द्विघात बहुपद, द्विघात बहुपद बराबर, तो द्विघात बहुपद का व्यापक रूप यह होता है a x square plus b x plus c. तो एक का जगह पर ए का मान भर दीजिए, तो ए का मान है कितना, ए का मान है वन, तो वन से एक्स स्क्वायर में गुणा किया जाएगा तो एक्स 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 स्क्वायर होगा, और बी का मान है जीरो, तो जीरो में जीरो में एक्स से गुणा कीजिएगा तो क्या हो जाएगा जीरो, तो जीरो वाला पद को लिखने की ज़रूरत नहीं है, और प्लस में सी, तो सी का मान हो जाएगा रूट पाँच, इतना हो जाएगा आंसर, यानी एक्स स्क्वायर प्लस रूट पाँच हो जाएगा। अगला क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, इसमें भी सॉल्व कीजिएगा तो अल्फा प्लस बीटा का मान दिया हुआ है कितना, यानी कि योगफल दिया है पहला वन, तो वन बाई वन लिख सकते हैं, यानी कि माइनस में बी बाई ए होता है, और अल्फा इंटू बीटा का मान दिया है, इसका भी मान दिया है वन, तो इसको भी वन बाई वन लिख सकते हैं। तो ये होता है सी बाई ए। तुलना कीजिएगा तो तुलना करने पर क्या निकलेगा, तुलना करने पर जब तुलना कीजिएगा तो ए बराबर वन, बी बराबर माइनस में है तो माइनस वन हो जाएगा, बी बराबर माइनस वन, सी बराबर सी बराबर कितना, तो सी बराबर हो जाएगा यहाँ पे प्लस में वन हो जाएगा। इसलिए बहुपद, इसलिए द्विघात बहुपद बराबर द्विघात बहुपद बराबर, तो व्यापक रूप है ए एक्स स्क्वायर, तो ए का मान कितना वन है, वन से एक्स स्क्वायर में गुणा कीजिएगा तो एक्स स्क्वायर होगा, और बी का मान है माइनस वन, तो माइनस वन से एक्स में कीजिएगा तो माइनस एक्स हो जाएगा, और सी का मान है वन, तो सी के जगह पर प्लस में वन भर दीजिए, इतना हो जाएगा आंसर। अब इसका नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, दो का पाँच नंबर, पाँच नंबर में माइनस एक बट्टा चार और एक बट्टा चार लिखा हुआ है, तो दिया है क्या, अल्फा प्लस बीटा का मान दे दिया है, अल्फा प्लस बीटा बराबर दे दिया है माइनस एक बट्टा चार, और अल्फा इंटू बीटा का मान दे दिया है एक बट्टा चार। तो यहाँ पे बेस यानी कि हर समान है तो सूत्र लगा देंगे, माइनस बी बाई ए इसका सूत्र होगा, यहाँ पे सी बाई ए होगा। तो तुलना कीजिएगा तो तुलना करने पर तुलना करने पर ए बराबर कितना, ए बराबर चार, बी बराबर माइनस माइनस मिल के प्लस हो जाएगा तो बी बराबर वन हो जाएगा, और सी बराबर भी वन हो जाएगा। इसलिए द्विघात बहुपद द्विघात बहुपद बराबर क्या होता है, A x square plus B x और प्लस में सी होता है। तो ए का मान है चार, तो चार एक्स स्क्वायर, बी का मान है वन, तो वन से एक्स में कीजिएगा तो एक्स हो जाएगा, और सी का मान है वन तो वन हो जाएगा, इतना ही हो जाएगा आंसर। समझ में आया? एक लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं इस एक्सरसाइज का, ये लास्ट क्वेश्चन है। तो इसमें अल्फा प्लस बीटा का मान कितना, चार है, नीचे वन लगा सकते हैं, और अल्फा इंटू बीटा का मान कितना है, वन है, तो वन बाई वन लिख सकते हैं। तो इसका सूत्र क्या होता है, माइनस बी बाई ए, और इसका सूत्र होता है सी बाई ए। तुलना करने पर, जब तुलना कीजिएगा ना तो ए बराबर क्या निकलेगा, तुलना करने पर ए बराबर हो जाएगा एक, ए का मान वन, बी बराबर, बी का मान कितना, प्लस में चार है, माइनस बी बराबर, तो माइनस में चार निकलेगा। सी बराबर कितना निकलेगा, वन निकलेगा। इसलिए द्विघात बहुपद, इसलिए द्विघात बहुपद बराबर A x square plus B x plus C होता है। तो ए का मान कितना, वन है, तो वन से एक्स स्क्वायर में गुणा कीजिएगा तो एक्स स्क्वायर बी एक्स, तो बी का मान है माइनस चार, तो बी का मान प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो माइनस में चार एक्स हो जाएगा। सी का मान है प्लस में वन, तो प्लस वन कर दीजिएगा, इतना ही हो जाएगा आंसर। तो ये पूरा कंप्लीट हो गया prashnawali 2.2। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो और कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम कमेंट जरूर देखेंगे, उसका रिप्लाई जरूर करेंगे। और ये अच्छा लगा हो तो दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार, धन्यवाद।